दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है हमारी चैनल में यह ड्रॉप स्पिंग की सीरीज स्टार्ट हो रही है आज फर्स्ट पार्ट है और पहला देन है हमारा ड्रॉप स्पिंग के बारे में और इस में बेसिकली मैं बताने बाला हूँ कि फ्यूच कभी COD हटाते हैं कभी wrong product भेजते हैं कभी कुछ problem कभी कुछ problem तो मैं यह नहीं क्या रहा कि हम reselling को बंद करने वाले हैं लेकिन हम कुछ नया सीखने वाले हैं यह बात मैं बोल सकता हूँ तो मैं अब हम स्टार्ट करेंगे drop shipping कुछ लोगों का यह भी बोलना होगा सर एक टाइम पर आप ही बोल रही थी कि drop shipping सही नहीं है drop shipping आपके लिए नहीं है आपको loss हो जाएगा ऐसा मैं इसलिए बोल रहा था क्योंकि drop shipping उन लोगों के लिए सही नहीं है जिनको knowledge नहीं है digital marketing क आपको knowledge नहीं कि कैसे drop shipping website design की जाती है कैसे Sovify for account बना जाता है कैसे Aliexpress और Alibaba से product को अपने Sovify store पर डाला जाता है तो इसलिए मैंने बोला था कि अगर आपको knowledge नहीं है और फिर आप drop shipping कर रहे हो तो drop shipping आपको loss देगी ना कि profit तो अभी मैं सारी knowledge आपको देने बाला हूं स सारी चीज़ें सिखाने बाला हूं तो profit तो होगा ही लेकिन business है business में दो ही value होते है या तो profit होता है या loss होता है लेकिन हम try करेंगे कि हम profit निकाल सकें अब अरे रुकिए एक मिनट रुकिए ये वीडियो स्टार्ट होने से पहले आप इस वीडियो को like कर दीजिए और comment कर द ये हैं आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और सौप बंजिरोबं जिन्होंने डाउनलोड कर लिया है वो मेरा refer code डाल सकते हैं जो की वीडियो के description में हमारा refer code दिया है और आपको ये screen पर चलता हुआ भी दिख रहा है refer code डालते ही आपको 200 रुपए आपके bank account मिल जाएंग और तो मैं उनको थुड़ा सा समझा देता हूँ दोस्तों drop shipping एक business model है उसमें क्या होता है कि आपके पास कोई stock नहीं होता आपके पास कोई warehouse नहीं होता आप बस mediator बनके companies की manufacturer के product को sale करवाते हैं उनके customer तक mediator बन जाते हो अपनी website बना लेते हो और उस website पर foreign के product Chinese website के product जैसे की Alibaba के product अपनी store पर या अपनी website पर import कर लेते हो मतलब अपनी website पर so कराने लगते हो customer आपकी website पर आता है और order लगाता है वो order सीधा चला जाता है Aliexpress पर Aliexpress वाले आपका profit margin एड़ करके उस product को deliver करा देते हैं customer तक तो आपका जो extra margin होता है वो आपके account में आ जाता है आपको पता होगा कि foreign या चाइना में जो product होते हैं बहुत ही जादा सच्ते होते हैं मान के चलो यह site है यह site की कीमत है चाइना में 500 रुपे अब मैंने अपनी store पर डाल दी 300 रुपई की या 400 रुपई की 400 की डाल दी 500 रुपई का profit add करके मैंने थोड़ा सा promotion किया अपनी जो store बनाया है उसका और मुझे 10 order मिल जाते हैं अब 10 order मिल जाते हैं तो customer आते हैं मेरे store पर order लगाते हैं तो मेरे store पर लगते ही सीधा उन exporter है या Chinese vendor है उनके पास पूरी notification पहुंच जाएगी वो क्या करेंगे ऐसी 10 cert pack करेंगे और delivery करा देंगे अब हमारा एक cert पर margin है 1.500 रुपई तो 10 पर हो गया हमारा 1500 रुपई तो वो 1500 रुपई हमारे account में आ जाएगा तो अब बात आती है कि इसमें क्या चीज़ों का हमें ध्यान रखना है सबसे प सबसे ज्यादा सेल हो सकते हैं उनको identify करेंगे सबसे ज्यादा सेल किन प्रोडेक्ट की हो रही है उनको प्रोडेक्ट research pricing वगएरा सारी चीज़ें वो देखेंगे उससे भी पहले हमको आपना इस्टोर बनाना होगा ऑनलाइन इस्टोर डेजाइन करना होगा उसी इस्टोर पर हम aliexpress alibaba वगएरा वह सारी website के प्रोडेक्ट को अप्लोड करेंगे और उन प्रोडेक्ट को हम सेल करेंगे अब भाई बात आती है कि देखो हमने Shopify पर अपना इस्टोर बना लिया और aliexpress alibaba वगएरा से हमने प्रोडेक्ट भी एड़ कर दिये पहले इस्टोर बनाया अपनी website का अपने store का कैसे लोगों को लाएंगे कैसे order लेंगे तो आप सारी चीज़ें समझने वाले हो केबल यह पार्ट हष्ट है तो केबल एक base समझा रहा हूं और आप लोगों को बता हूँ इसमें थोड़ा बहुत खर्चा भी आ सकता है यह ऐसा नहीं कि यह reselling की तरह लेकिन अगर drop shipping करनी है तो आपको पैसा खर्च करना पड़ेगा आपने देखा होगा बहुत सारी यूटूबर यह बोलते हैं कि हमने drop shipping से लाकों रुपए कमाई तो ऐसा real भी है अगर आपकी sale ज्यादा होती है आपको promotion इतना ज्यादा कराते हो अपनी website का कि बहुत सारे ल तो कैसे उसको store को अच्छे से optimize करें जिससे की Google की post page पर आई कोई product search कर रहा है हमारी website सबसे पहले खुल के आई और order लगाई तो हमारी ज्यादा sale होगी पिलस हम कैसे Google में advertisement चला सकते हैं Facebook पर advertisement चला सकते हैं Instagram पर कैसे advertisement चला सकते हैं अपनी website वगेरा का YouTube पर कैसे चला सकते हैं वो सारी चीज़े भी इसके अंदर हम सीखेंगे मतला drop shipping का पूरा concept हम लेके आने वाले हैं जिससे आपको बहुत ज्यादा फाइदा होने वाला है तो थाम के बैट ये दिल को जिससे आपको अच्चे से सारी चीज़े समझ में आए सभी पार्ट को follow करते चलना और मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा कि अगर आप इस वीडियो थोड़ा लेट देख रहे हैं तो इस वीडियो के बात जो पार्ट टू आने वाला है न उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा पार्ट टू का तो लिंक चेक कर लेजिए अगर आप नए हो अभी वीडियो अप्लोड हुई है अभी देख रहे हो तो अभी पार्ट टू नहीं मिलेगा लेकिन एक दो दिन बात देखोगे तो पार बहुत धन्यवाद